देश भर में लोकसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है और गुजरात के वडोदरा शहर की राजनीतिक गलियारों में भूचाल मचा हुआ है। बारी बारी एक के बाद एक खबर सामने आ रही है, लेकिन वडोदरा के राजनीतिक गलियारों से सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि रंजनबेन भट्ट, जो भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा की प्रत्याशी डिक्लेयर की गई हैं, पिछली दो टर्म से वडोदरा को रिप्रेजेंट कर रही हैं रंजनबेन भट्ट, उन्होंने अचानक आज सोशल मीडिया पर पोस्ट कर चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। रंजनबेन भट्ट के चयन को लेकर पिछले कई वक्त से वडोदरा भाजपा में नाराजगी देखने मिल रही है। डॉक्टर ज्योतिबेन पंड्या, जो भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है, उन्होंने नाराजगी जताई थी। उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने कहीं ना कहीं नाराजगी का माहौल उनमें देखने मिल रहा था और इसी बीच अब रंजनबेन भट्ट ने खुद चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। यहां तक कि कल तक अलग अलग विधानसभा में उनके स्वागत सम्मेलन आयोजित हो रहे थे। अकोटा के बाद आ, मांजलपुर विधानसभा में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया, सयाजीगंज विधानसभा में भी उनका स्वागत और कार्यकर्ता सम्मेलन आयोजित किया गया। लेकिन अब ये खबर निकलकर सामने आ रही कि रंजनबेन भट्ट चुनाव नहीं लड़ना चाहती हैं। क्या वजह है ये तो रंजनबेन भट्ट ही बता सकते हैं, लेकिन वडोदरा की राजनीतिक गलियारों से सबसे बड़ी खबर कि रंजनबेन भट्ट ने लोकसभा का चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है।
क्या कहेंगे आपने?
सुबह में आ, मैंने मेरे अवधूत में हर रोज़ सुबह में पूजा करके फिर मेरा रूटीन करती हूँ। आ, मैंने आ, मेरे अवधूत की, मेरे भगवान की पूजा की। उसके बाद मुझे ऐसा हुआ कि मुझे नहीं लड़ना है, तो ये मन बना लिया और मैंने आ, बोल दिया कि मैंने सोशल मीडिया पे लिख दिया कि मुझे चुनाव नहीं लड़ना है और मैंने नहीं लड़ना है मुझे चुनाव। मैं न ज्योतिबेन पंड्या के स्टेटमेंट से ये पाछी पानी कर रही हूँ या कांग्रेस के किसी कार्यकर्ता के ये पोस्टर बैनर लगने से पाछी पानी कर रही हूँ, लेकिन आ, मुझे ऐसा हुआ कि जिस तरह से ये आ, दो चार लोग ये जो मेरे वडोदरा को बदनाम कर रहे हैं, तो इससे अच्छा मैं ही खुद चुनाव न लड़ूं, क्यों ना मैं छोड़ सकती हूँ। और मैंने चुनाव लड़ने का मना कर दिया। देखो, बैतालीस साल का बेटा है, चालीस साल का बेटा है, चालीस साल का बेटा ऑस्ट्रेलिया में रहता है। जिसने जो भी बोला, मैं तो आप मीडिया को बोलती हूँ कि मेरा मॉल है बेटे का, तो कम से कम आप ढूंढो और मुझे ये मॉल दिलवाओ।
क्योंकि न छोटी शॉप है न मॉल है। लेकिन इससे मैं आ, क्या ये मॉल, ये बोलना और बोलना व्यक्ति भी कैसी है वो सब मैं जानती हूँ। मैं तीस साल से मैं राजकारण में हूँ और अनुभवी स्ट्रांग नेता हूँ, कार्यकर्ता हूँ, तो ये वजह से मैंने कोई पाछी पानी नहीं की है। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि ये मेरा वडोदरा संस्कारी नगरी है और मुझे तो पार्टी ने दी है टिकट, और पार्टी के लोग और पार्टी के कार्यकर्ता और मेरे मतदाता सबको पता है कि उनकी बहन उनके बीच में बिल्कुल सेवा की या समर्पितता थी काम कर रही है और करती थी। तो मैं तो ये काम करने के लिए आज भी कार्यकर्ता के तौर पे तैयार हूँ और करने वाली हूँ। तो मैंने सोचा कि ऐसा थोड़ा है कि सांसद बनूं तभी भी सेवा होगी। मैंने दस साल की और मुझे लगा कि क्या छोड़ नहीं सकते हम, और मैंने छोड़ दिया। ये वडोदरा मोदी जी का वडोदरा है और वडोदरा में कोई भी कार्यकर्ता को भारतीय जनता पार्टी टिकट देती है वो भारी लीड से जीतेगा, ऐसी ये वडोदरा है। तो मार्जिन कोई भी कार्यकर्ता को मिलेगा। और हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक विश्व फलक पर भारत को रखा है, तो वडोदरा की लीड तो पक्की आने वाली है, चाहे मेरा कोई भी कार्यकर्ता यहाँ से क्यों न चुनाव लड़े। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मुझे नहीं लड़ना है और मैंने मना कर दिया। मुझे किसी ने सूचना दी है और न मैंने किसी से बात की है। शायद मेरे सोशल मीडिया से ही मेरे प्रदेश के नेतृत्वगण और मेरे राष्ट्रीय नेतृत्वगण और आप सबके माध्यम से पता चलेगा। लेकिन मैंने सोचा कि मुझे नहीं लड़ना है।